भारती किसान यूनियन चड़ूनी गुरूप के राष्टी अध्यक्ष गुर्णाम सिंग चड़ूनी ने संयुक्त किसान मोर्चा की कारप्रनाली पर सवाल उठाये हैं साथ ही SQM के नाम पांच पन्नों का एक खुला पत्र भी लिखा है जिसमें लखीमपूर खीरी कांड समेत कई मुद्नों का जिकर कर SQM पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं चड़ूनी ने अपने लेटर में लिखा कि यूपी गे लखीमपूर खीरी में केंद्री ग्रहराज जिमंत्री अजय मिश्रा टेनी के कारिकरम का विरोध करने पहुँचे पांच किसानों की गाड़ी से रौध कर हत्या की गई थी लेकिन इस हत्या कांड में SQM ने किसानों को गुमराह किया क्योंकि वो जब पंजाब से लखीमपूर जाने लगे तो मेरट से उन्हें गिरफतार कर लिया गया पुलिस ने साफ कहा था कि लखीमपूर खीरी तक न पहुंच देने के सकत आदेश है जबकि राकेश टिकैज समेत अन्य नेताओं को ही लखीमपूर खीरी तक पहुंचने दिया गया उन्होंने ग्रिह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी को केंद्री मंत्र मंडल से बरखास्त करने के अलावा अजय मिश्रा और उनके बेटे समेत अन्य हत्या रुपियों की गिरफतारी न होने तक शहीद किसानों का अंतिम संस्कार न करने का आग्रह किया था लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई यहां तक कि चडूनी की गिरफतारी के बाद उनकी रिहाई के लिए भी एसकेम ने कुछ नहीं किया जबकि बारती किसान यूनियन चडूनी ग्रुप को अपने संगठन के बलबूते पर रोड जाम करने की पॉल देनी पड़ी जिसके बाद चडूनी को रिहा किया गया जबकि आंदोलन एसकेम तुरंत एलान करता रहा की पहले चडूनी को रिहा किया जाए और बाद में लखीमपुर में कोई बड़ा कदम उठाता वोई राकेश टिकैद पर गुमराह करने का आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा राकेश टिकैद समेत अन्यनेताओं ने बताया था कि सरकार ने मांगे मान ली हैं जबकि ये सफेद जूट था क्योंकि उससे पहले किसानों के खिलाप धारा 302 का मुकदमा दर्ज किया जा चुका था इसे देश के किसानों से जानबूश कर छुपाया गया आज भी चार निर्दोश किसान जेल में बंद हैं चडूनी ने आरोप लगाये कि जेल में बंद एक किसान के परिवार ने बताया है कि यूपी के एक संगठन के जिला परधान ने घर से बाजार ले जाने के बहाने से एक किसान को गिरफतार कराया यहीं नहीं संयुक्त किसान मोर्चा ने पीड़ितों को नयाय दिलाने के लिए कोई कदम नहीं उठाया चडूली ने अपने पत्र में ये चेताउनी भी दी है कि अगर मोर्चा आरपार का फैसला लेने की हिम्मत नहीं है तो अपनी इस्तिती असपश्ट करे ताकि वो अपने संगठन के दम पर जेल में बंद निर्दोश किसानों को रिहा करा सके साती हफ्तक शेपन करने की सला अभी दी है